हेलो किसान भाईयों नमस्कार आज हम अपने लौकी के खेट पे आए हैं दिखाते हैं मेरे लौकी में फल आना शुरू हो गया है और मैंने कैसे पौदे को बांदा है जालर देने के लिए उसके बाद में मैं दिखाता हूँ कि फल कैसे है फूल कैसे आ रहे हैं मैं अपने या तीन अंगुर पे एक फल और शुरू है यह आप सामने देख सकते हैं इसमें भी फलाना शुरू हो गया है उसके बाद आप देखिए छोटी-छोटी जो भी ब्रांचेज हैं सारों पे फलाना शुरू हो और उसको मैंने जालर पे लगाया हुआ है मैं उपर दे दिया और लोंकी का जो जालर देते हैं जालर इसलिए दिये जाती है लोंकी को जालर देने का एक मकसद यह होता है कि लोंकी अगर जमीन में रहती है तो लोंकी टेड़ी रहती है टेड़ी हो सकती है या पौधे नीचे खराब से फल में भी दाग वगरा लगता है बट अगर आप जालर पे देते हैं तो लौकी सीधी होगी क्योंकि लटकन पे जब होती है तो लौकी जादा तर लौकी सीधी होगी और उसके बाद में काफी फाइदा होता है पर साथ में भी लौकी अगर जालर पे है तो पानी वगरा से लगने से बचत होती है और कोई समस्या नहीं आती है पौधे भी अच्छे रहते हैं और उसके बाद में लोकी का अभी रेट तो मैं नहीं बता सकता क्या रेट है बट मैं जब भी इसकी हर्वेस्टिंग करूँगा आपको दिखाऊंगा क्या रेट में जाएगा बट मेरा पौधा बहुत अच्छा है इसमें मैंने रेबुजेम जो मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था रेबुजेम का छिरकाओ किया था और इसमें फूल रुकने की दवा भी मैंने जो उस दिन खरबुजे में डाली थी इसमें मैंने उसको भी डाली है बौधा काफी अच्छा है देखते हैं क्या इसमें देता है मुझे लग रहा है कि एक पौधे में लगबग 15-16 लौकी के फल छोटे छोटे लगे हुए हैं अब देखते हैं इसमें से कौन सा बचता है कौन नहीं बचता है बट मेरा जो अनमान दिन में हर्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी आपको वीडियो बनाऊंगा और दिखाऊंगा कि क्या कैसे हैं और तब तक के लिए किसान भाईयों धन्यबाद मेरा वीडियो देखिए लाइक करिए सब्सक्राइब करिए किसी भी जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में मे प्राइब के लिए लाइब करिए